अब देखो यार, यूट्यूब पर बहुत सारे न्यू कंटेंट क्रिएटर आते हैं, वो डिमोटिवेट हो जाते हैं या फिर उन्हें सपोर्ट नहीं मिलता है, बहुत दिन हो जाते हैं, तो ऐसे में क्या होता है वो यूट्यूब छोड़ के ही भाग जाते हैं। तो आज मैं तुम्हें कुछ ऐसे पॉइंट बताऊंगा जिन्हें फॉलो करके आप अपना यूट्यूब चैनल अच्छी तरह से चला सकते हो। बात करते हैं हमारे पहले पॉइंट की। तो सबसे पहले मैं तुम्हें बता दूं, यूट्यूब में आने से पहले अपना एक गोल सेट कर लो कि हाँ भाई मुझे एक साल तक काम करना है, मुझे दो साल तक काम करना है। लाइक मेरी बात करी जाए तो मैं यूट्यूब में आने से पहले ये सोच के आया था कि भाई तीन साल तक तो मैं रेगुलर काम करूंगा, मुझे सपोर्ट मिले ना मिले वो बाद की बात है। देखो ऐसा मैंने कुछ भी नहीं सोचा था कि भाई जाते ही सपोर्ट मिल जाएगा, मुझे पता था तीन साल तक तो मेहनत मैं करने ही वाला हूँ, ये मैं सोच के आया था। बाकी मुझे भी लगा था एक साल ऐसे होने को आई थी, दस महीने हो गए थे, तो बीच में डिमोटिवेट मैं हुआ था। अब खुद से नहीं हुआ, कई बार क्या होता है बीच बीच में आपको कुछ लोग मिलते हैं, लाइक गेमिंग की कम्युनिटी में था मैं, तो वहां पे मुझे कुछ बंदे ऐसे मिले, नाम तो मैं नहीं लूंगा उनके, तो उन्होंने मुझे कहा भाई तू कभी सक्सेस नहीं हो सकता, ये जो तू वीडियो बना रहा है ना कोई नहीं देखेगा यार, क्या है मतलब तेरी वीडियो में देखने लायक, बहुत लोग डाल रहे कमेंट्री वाला गेम प्ले, क्या मतलब क्या डाल रहा है तू, तेरा गेम प्ले भी इतना तगड़ा नहीं है और तू वॉइस ओवर करता वो थोड़ा ठीक ठाक है, तो कौन देखेगा तुझे। लेकिन मैंने उस बंदे की बातों पे जरा भी ध्यान ना देते हुए अपने काम में फोकस किया। सो आगे जाके ये हुआ कि अब रिजल्ट वो निकला तुम्हारे सामने ही है, देख लो तुम अपनी आंखों से कि डेढ़ साल हो चुके हैं और आज से सात आठ महीने पहले की वो बात थी जब मुझे वो बंदे ने वो बात कही थी कि भाई तेरा कुछ नहीं हो सकता यूट्यूब में। तो देखो उसी बंदे के सामने मैंने अपना यूट्यूब चैनल चला के दिखा दिया। देखो मैंने उस टाइम पे उस बंदे को बोला था, मैंने कहा भाई देख तेरी आंखों के सामने ना मैं इस चैनल ग्रो करके दिखाऊंगा तुझे, मैं मेहनत करता रहूंगा, रुकूंगा नहीं भाई, क्योंकि जो गोल सेट करके आया हूं ना मैं, तो वो तो मैं पूरा करके रहूंगा। सो गाइस सबसे पहले एक क्राइटेरिया चुन लो और एक गोल सेट कर लो कि आपको कितने दिनों तक काम करना है और इतने दिनों में तुम्हें कितनी वीडियोज अपलोड करनी है। ये चीज एक सेट करके आओ यूट्यूब पे आने से पहले, नहीं तो बीच में आप डिमोटिवेट होंगे, आपका दिमाग खराब होगा, आप यूट्यूब छोड़ के भागोगे तो कोई फायदा नहीं है गाइस। एक सेकंड पॉइंट आता हमारा कि आपको रास्ते में बहुत लोग मिलते हैं, जैसा कि मैं तुम्हें बता ही चुका हूं कि यार कुछ ऐसे लोग आते हैं जो बार बार डिमोटिवेट करते हैं, तो उन पे तो भाई ध्यान ही नहीं देना, उन्हें इग्नोर मारना भाई पूरी तरह। अब थर्ड पॉइंट हमारा आता है कि हमेशा पॉजिटिव सोचो। कुछ बंदों का क्या होता है ना कि वो हमेशा नेगेटिव ही सोचते हैं, और जो बंदा देखो नेगेटिव सोचता है ना उसके साथ काम भी नेगेटिव होते हैं। आप अगर पॉजिटिव सोचोगे ही नहीं तो अपनी ऑडियंस को या फिर तुम्हें जो देखने वाले उन्हें तुम्हारे में पॉजिटिव जैसा कुछ दिखाई नहीं देगा, तो वो तुम्हें क्यों देखेंगे। मेरा वॉइस ओवर का स्टाइल, मतलब मेरा जो बोलने का तरीका ये लोगों को पसंद क्यों आता है, बिकॉज मैं अपनी उसमें कभी भी नर्वसनेस नहीं फील होने देता हूं। अब मैं खुद ही नर्वस होकर वीडियोज बनाऊंगा तो क्या चलेगा भाई, कैसे काम चलेगा। हाँ कोई कोई कंटेंट ऐसा होता है जिसको बनाना पड़ता है, नर्वस भी बोलना पड़ता है, वो कंटेंट के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन नहीं, गेम प्ले वीडियोज में या फिर मेरी लाइव स्ट्रीम पे तो मैं कभी भी भैया लोगों के सामने एकदम फुल खुल के भाई जितना भी कुछ मन में आ रहा है ना सारा बोल देता हूँ यार, ऐसे नहीं कि एक एक बात को सोच समझ कर बोल रहे हो। कमेंट्री की एक बात आती है कि कमेंट्री करना नहीं करना। सो देखो बहुत लोगों को प्रॉब्लम आती है कमेंट्री करने में। देखो यार गाइस, जैसे तुम नॉर्मली अपने दोस्तों से बात करते हो उस टाइम पे बिल्कुल भी नहीं झिझकते हो, तो यार इन्हें भी अपने दोस्त मानो ना जो यूट्यूब में आपको देखने वाले हैं। सीधी सी बात है, आपकी बात भी लोगों को पसंद आएगी और लोग तुम्हें देखेंगे।
लेकिन तुम यही सोच के बैठ जाओगे, नर्वस होकर बैठ जाओगे तो कुछ भी नहीं होने वाला मेरे भाई, क्योंकि ये कम्युनिटी ऐसी है, यहाँ पे बोलोगे नहीं तो कैसे चलेगा मेरे भाई। बाकी देखो यार, मेरी ये वीडियो ज्यादा लंबी तो नहीं है, मुझे भी पता है छोटी सी वीडियो है, लेकिन I hope तुम्हें मेरी बातों का मतलब समझ में आया होगा। क्योंकि बहुत बंदे क्या होते हैं ना, वीडियो देखते हैं सिर्फ पता नहीं किस हिसाब से देखते हैं। मैंने कुछ दिनों पहले एक थर्टी सेकंड की वीडियो अपलोड करी। अब उस वीडियो में क्या था कि थर्टी सेकंड में मैंने जो बातें बोली है वो तो बहुत अच्छी थी, उन्हें अगर कोई सोचे, उन बातों के बारे में अगर कोई सोचेगा ना गाइज, तो मैं डेफिनेटली बता सकता हूं कि वो बातें पूरी तरह से सच है, कोई गलत नहीं उनमें। लेकिन लोग क्या बोले, भाई कैसा वीडियो है, शुरू होने से पहले खत्म हो जाता है। भाई कम से कम ये तो देख लो उस वीडियो में मैंने बोला क्या है। कुछ लोग कहते हैं कि भाई तू प्रमोट कर रहा है कि वीडियो बना रहा है, थर्टी सेकंड का वीडियो जिसमें से तेरे टेन सेकंड या फिर फिफ्टीन सेकंड तो प्रमोट करने में निकल गए। तो कौन यूट्यूबर ऐसा पागल है जो अपने आप के चैनल को ही प्रमोट नहीं करेगा भाई किसी भी वीडियो में। मैं तो कभी कभार अपने वीडियो में ये भूल भी जाता हूं कि भाई सब्सक्राइब कर लेना मत करना, लेकिन यार यही काम हम नहीं करेंगे। लाइक तुम भी कल यूट्यूब पे आते हो, तुम लोगों को बोलोगे भैया मेरे चैनल को कतई सब्सक्राइब मत करना, तो फिर क्यों लोग आपको देखेंगे भाई? नहीं देखेंगे ना ऑब्वियसली, क्यों देखेंगे यार। लोगों को अच्छा लगता है भाई तुम जब ये लाइन बोलते हो कभी कभार कि हाँ भाई बंदा कह रहा है, तो आपके कहने से दस लोगों में से, मतलब तुमने ये बात कही, दस लोगों ने तुम्हारा वीडियो देखा, एक बंदा भी अगर आपका चैनल सब्सक्राइब करता है तो आपकी तो मदद ही होती है ना उसमें कहीं ना कहीं। तो ये चीज मैं कहना चाहूंगा गाइज, ये कोई वो नहीं होता है प्रमोशन। देखो यार प्रमोशन वो चीजें होती है तुम किसी और के बारे में कुछ बताते हो, खुद के बारे में कुछ भी बताओगे, अपने चैनल के बारे में कुछ भी बताओगे, तो मेरे हिसाब से ये कोई प्रमोशन नहीं होता मेरे भाई। देखो और एक बात और बता दूं, मैंने कुछ दिन पहले आर ओ जी थ्री का रिव्यू करा था, तो उसमें एक आध बंदे कॉमेंट कर रहे थे भाई आर ओ जी थ्री का तूने रोस्ट किया है या फिर रिव्यू किया है। तो देख मेरे भाई, मेरे को आर ओ जी थ्री में जो जो प्रॉब्लम आई है सो मैंने शेयर कर दी। अब अगर किसी को लगता है मैं झूठ बोल रहा हूं, मैं तो झूठ देता हूं, ऐसा कुछ भी नहीं है मेरे फोन में, तो भाई मेरे पास आ जाओ, ये आर ओ जी थ्री रखा मेरे सामने। अगर ऐसा हुआ कि मेरे फोन में टच इश्यू नहीं है और ये लैग नहीं करता, फ्रेम ड्रॉप नहीं करता कस्टम्स में जाके एकदम हाई वाले कस्टम में, तो भाई मैं एक काम कर सकता हूं, अपने हिसाब से मैं इतना ही कर सकता हूं कि मेरा चैनल ही डिलीट कर दूंगा मैं, ये यूट्यूब पे चैनल ही डिलीट कर दूंगा गाइस, इतना तक दावा दे सकता हूं भाई मैं, उससे ज्यादा तो अब क्या ही बताऊं मैं तुम्हें। देखो यार गाइस, मुझे प्रॉब्लम थी, मैंने शेयर कर दी लोगों के साथ। अब लोगों को लगता है कि भाई ये गलत बोल रहा है। अब देखो यार लोग उसे रोस्ट समझे या फिर रिव्यू समझे, वो उनके ऊपर है, मैं तो क्या ही कर सकता हूँ। बाकी देखो मुझे नहीं पता ये वीडियो तुम्हें कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक ठोको और सब्सक्राइब ठोको अभी के अभी।